खाली पैर, तपती धूप और धूप में बच्चों के माथे पर किताबों का बंडल। तीनों बच्चे स्कूल की मैडम का कहा मान रहे थे और खुद के शरीर को धूप में जला रहे थे। जी हाँ, एक तरफ स्कूल बंद करवाए जा रहे हैं, गर्मी इतनी है कि हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है, लोगों को घरों में रहने की हिदायत दी जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ चिलचिलाती धूप में बच्चों को किताब ढोने को मजबूर किया जा रहा है। देखिए, गर्मी ऐसी है कि बाहर निकलते ही लोग एकदम से जलने लग जा रहे हैं। लू से बचने की सलाह दी जा रही है, लेकिन सरकारी स्कूल के शिक्षक इतने बेरहम हो गए हैं कि अब ऐसी तपती धूप में बच्चों से मजदूरी करवा रहे हैं। समस्तीपुर का ये मामला है, जहां पर सरकारी स्कूल में पढ़ने गए बच्चों से कड़क धूप में पुस्तक लाने को कह दिया गया। आधा किलोमीटर तक बच्चों ने सिर पर किताबें ढोई हैं, जिसका वीडियो अब सामने आया है। जो भी इस वीडियो को देख रहा है वो भावुक हो जा रहा है, लेकिन उन शिक्षकों का कलेजा नहीं कांपा जब छोटे बच्चों से किताब ढोने को उन्होंने कहा। बताते हैं पूरा मामला कहाँ का है, क्या कुछ शिक्षक शिक्षिका जो है वो कह रही हैं, क्या कुछ एक्शन लिया गया है, पूरी जानकारी विस्तार से आगे की रिपोर्ट में आपको हम देंगे। अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। सरकारी स्कूलों में बेहतर शिक्षा व्यवस्था बहाल करने के लिए एक तरफ राज्य सरकार करोड़ों रुपए खर्च कर रही है, अभिभावक बच्चों का भविष्य संवारने के लिए जो शिक्षा के मंदिर में उन्हें भेजते हैं, वहां के शिक्षक उन बच्चों को बाल मजदूर बना दे रहे हैं। जिन बच्चों के हाथों में कलम कॉपी होनी चाहिए थी, वहां उनके सिर पर किताब का बंडल रख दिया गया। तस्वीर बिहार के समस्तीपुर जिले से सामने आई, जहां इस भीषण गर्मी में बच्चों से किताब ढोए जाने का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब तेजी से वायरल हुआ है। गर्मी इतनी ज्यादा है कि कई जगह पर स्कूल बंद कर दिए गए हैं। मुख्यमंत्री Nitish Kumar high level meeting कर रहे हैं गर्मी को लेकर। वहीं दूसरी तरफ समस्तीपुर में स्कूली छात्र को मजदूर बनाया गया है। जो वीडियो सामने आया है उसमें तीन स्कूली बच्चे नजर आ रहे हैं, जिन्होंने स्कूल ड्रेस भी पहना हुआ है, लेकिन उनके पैरों में चप्पल नहीं है। बाल मजदूर की तरह इन्हें काम करवाया जा रहा है। सभी बच्चे तीसरी और चौथी क्लास में पढ़ने वाले प्रतीत हो रहे हैं। और आपको बता दें कितनी कड़क धूप में उनसे कहा गया कि स्कूल के लिए किताबें आई हैं, जाकर उन्हें लेकर आओ। और अब उन्हीं किताबों के बंडल को ये बच्चे अपने माथे पर ढोते हुए देखे गए हैं, जिसका वीडियो बनाकर किसी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया तो अब स्कूल पर सवाल उठने लगे हैं। वीडियो में दिख रहे बच्चे समस्तीपुर के वारिसनगर ब्लॉक के बसंतपुर राजकीय प्राथमिक विद्यालय के बताए जा रहे हैं। बच्चों को किताबें लाने के लिए स्कूल की हेडमास्टर ने कहा था। इस स्कूल में पढ़ने वाले छात्र, जिनका नाम अमित कुमार, सौरभ कुमार और हिमांशु कुमार बताया जा रहा है, उन तीनों से जब सवाल किया गया कि वो इतनी गर्मी में, इतनी धूप में बाहर क्या कर रहे हैं, स्कूल में इतनी सारी किताबें क्यों और कहाँ से ले जा रहे हैं, तो उनका कहना था कि इनकी स्कूल की मैडम जो कि हेडमास्टर हैं, उनका कहना है, जिनका नाम सुभद्रा देवी है, जिन्हें बच्चे मुन्नी मैम कहते हैं, उन्होंने इन बच्चों को किताब लाने को कहा था। पास के चौक पर ये किताबें आई थी, जिसे जाकर इन तीनों बच्चों को लाने का आदेश दिया गया था।
आपको बता दें कि जो जानकारी सामने आई है उसके मुताबिक स्कूल से चौक की दूरी आधा किलोमीटर की बताई जा रही है। मतलब कि इस धूप में आधा किलोमीटर खाली पैर ये बच्चे माथे पर किताबों का बंडल ढो रहे थे और मैडम स्कूल में आराम फरमा रही थी। उस मामले में जब स्कूल की हेडमास्टर सुभद्रा देवी से सवाल किया गया तो उनका कहना था कि स्कूल में कोई स्टाफ नहीं था, जिस कारण इन तीनों बच्चों को कहकर किताबें मंगवाई गई थी। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर कोई और स्टाफ नहीं था तो आसपास का कोई व्यक्ति होता। छोटे बच्चों को ऐसे धूप में भेजकर किताबें मंगवाने का मतलब क्या है? बाकी कई और ऐसे मामले सामने पहले भी आ चुके हैं जहां शिक्षकों द्वारा बच्चों से सरकारी स्कूल में काम करवाया जाता है, उन्हें मजदूर की तरह ट्रीट किया जाता है और अगर वो काम नहीं करते हैं तो डांटा मारा जाता है, धमकी दी जाती है। इसके चलते कई बार मजबूरी में स्कूल के बच्चे मजदूर बन जाते हैं। अब इस मामले में आगे कोई अपडेट आती है, क्या कुछ उनके ऊपर एक्शन लिया जाता है? फिलहाल इन्होंने अपनी सफाई दे दी है कि स्कूल में कोई स्टाफ नहीं था, लेकिन अब ये शिक्षा विभाग तक अगर वीडियो पहुंचता है बच्चों का, उनके द्वारा अगर कोई एक्शन लिया जाता है तो वो जानकारी आप तक हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक आप ऐसे शिक्षकों को लेकर और ऐसे मामलों को लेकर क्या कुछ सोचते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।